नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का The_Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं Time and work एक चैप्टर जो कि मैथमेटिक्स का है। मैंने पार्ट वन पहले ही अपलोड कर दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो पार्ट वन देख सकते हैं। मैं यहाँ पे पार्ट टू करने वाला हूँ, तो इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखिए, क्योंकि यहाँ पे जो है Time and work का पार्ट टू है और इसमें कुछ अलग क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको Time and work में थोड़ी सी भी दिक्कतें आती है तो इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देख सकते हैं, आपको यहाँ पे सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए और इसमें मैं आपको जो है कुछ अलग डिफरेंट टाइप का जो है क्वेश्चंस बताने वाला हूँ और एक सरल भाषा में बताऊँगा, जिससे कि आपको जो है आसानी से जो है समझ में आ सकता है। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए और देख आपको जो है फ़र्क दिख जाएगा कि किस तरह से मैं आपको समझाऊंगा। ठीक है, और आपको जो है जिस प्रकार समझाऊंगा उससे क्या होगा कि आपको माइंड में सेट हो जाएगा, क्योंकि मैं आपको सरल भाषा में समझाने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन है आपका कि ए एक काम को बारह दिन में और बी उसी काम को अठारह दिन में समाप्त कर सकता है। वे एक साथ दो दिन काम करते हैं और तब ए चला जाता है, यानी कि एक काम छोड़कर चला जाता है। शेष काम को बी कितने समय में पूरा करेगा? तो इस तरह का क्वेश्चन देखिए हम लोग कितना सरल भाषा में समझते हैं और इसको बनाते हैं, एकदम लाइन को पकड़ करके बनाएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे बोला गया है ए एक काम को बारह दिन में, यानी कि सॉल्व कर लेते हैं, इसको सॉल्व लिख लेते हैं। पहले बोला गया है कि ए जो है बारह दिन में, ठीक है, बारह दिन में, और बी उसी काम को अठारह दिन में, बी अठारह दिन में, ठीक है। अब क्या करना है, इन दोनों का क्या लेना है, एलसीएम लेना है। मैंने पार्ट वन में पहले ही बता चुका हूँ आपको सरल भाषा में। तो ये बारह और अठारह का एलसीएम लेना है, जो भी एलसीएम आएगा वो टोटल काम होगा। तो बारह और अठारह का एलसीएम कितना हो जाएगा आपका, छत्तीस हो जाएगा। ठीक है, तो जितना होगा एलसीएम वो क्या होगा, टोटल आपका वर्क हो गया। तो छत्तीस वर्क हो गया। अब हमेशा क्या निकालना होता है, एक दिन का निकालना होता है। ठीक है, तो ये बारह दिन में छत्तीस काम करता है, तो एक दिन में कितना काम करेगा, तो तीन काम करेगा। ठीक है, अब बी अठारह दिन में छत्तीस काम करता है, तो एक दिन में कितना काम करेगा, दो काम करेगा। यहाँ तक क्लियर है फ्रेंड्स। ठीक है, आगे देखते हैं क्या कहा गया है। आगे कहा गया है कि वे एक साथ, यानी कि एक साथ, यानी दोनों ए और बी मिल करके दो दिन काम करते हैं और तब ए चला जाता है। देखिए कैसे इसको सॉल्व करते हैं। कहा गया हम सबको कि ए और बी दोनों मिलकर के काम करता है। कितना दिन करता है फ्रेंड्स? दो दिन। तो दो दिन यहाँ लिख लेंगे, ठीक है। दो दिन जो है ए और बी दोनों मिलकर के काम किया है। ए जो करता है आपका तीन काम करता है एक दिन में, एक एक दिन में तीन काम, बी एक दिन में दो काम, ठीक है, दो काम। तो दोनों मिलकर के कितना काम करेगा? पांच काम करेगा, ठीक है। तो दोनों मिल करके पांच काम करेगा एक दिन में, तो दो दिन में कितना करेगा? दस काम करेगा, ठीक है। और टोटल काम आपका कितना था? छत्तीस, और काम कितना हो चुका है? दस, और बचा कितना शेष? शेष काम बच गया आपका छत्तीस में से दस चला जाएगा तो बच जाएगा आपका छब्बीस, ठीक है। तो छब्बीस काम आपका शेष बच गया। आप क्या कहता है, शेष काम को जो आपका यहाँ पे शेष बचा है, शेष काम को बी कितने समय में पूरा करेगा, यानी कि शेष काम जो है किससे करवाना है? बी से करवाना है, ठीक है। तो बी जो क्या करता है कि एक दिन में दो काम करता है। बी क्या करता है कि दो काम जो है पर डे करता है, यानी कि एक दिन में दो काम करता है। तो छब्बीस काम करने में कितना दिन लगेगा? जैसे कि एक दिन में दो काम, तो छब्बीस काम करने में आपका तेरह दिन लगेगा। कैसे? छब्बीस काम को ऊपर और दो काम पर डे को नीचे रखेंगे तो इस तरह से हो जाएगा आपका तेरह दूनी छब्बीस डे, ठीक है। यानी कि तेरह दूनी छब्बीस यानी कि तेरह डे हो गया, ठीक है। अब फिर से समझते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे ए बारह दिन में करता था, बी अठारह दिन में करता था, दोनों का एलसीएम ले लिया, यहाँ पे छत्तीस आ गया। तो इस तरह से निकल गया कि ए बारह दिन में जो है छत्तीस काम करता है, तो एक दिन में तीन काम किया। बी अठारह दिन में छत्तीस काम करता है, तो ए जो है दो जो है एक दिन में, यानी कि बी जो है एक दिन में दो काम कर लिया। फिर आगे क्या कहता है कि वे एक साथ दो दिन काम करते हैं, एक साथ यानी कि ए और बी दोनों मिल करके, ए और दोनों, ए और बी दोनों मिल करके जो एक साथ काम किया, दोनों क्या एक साथ जब काम करने लगा तो दोनों मिल करके जो है तीन और दो यानी पांच काम एक दिन में करने लगा। और किया कितना है दोनों मिलकर के साथ, दो दिन जो है काम किया है दोनों साथ मिल करके। तो अगर दो दिन काम करेगा तो इस तरह से आपका दस काम टोटल वो कर देगा, ठीक है, दोनों मिल करके, ठीक है। तो शेष काम कितना बच गया फ्रेंड्स, दस काम वो दोनों कर चुका है, टोटल काम था हमारा छत्तीस, और छत्तीस में से दस कम हो गया, टोटल यानी शेष कितना बचा छब्बीस। अब क्या कहता है कि शेष काम को जो यहाँ पे बचा है शेष, शेष काम को बी कितने समय में पूरा करेगा। देखिए बी के बारे में बोला गया, यहाँ पे बी ले लेंगे। बी क्या करता है, एक दिन में दो काम करता है, एक दिन में दो काम करता है, बचा कितना काम है छब्बीस, तो छब्बीस काम करने में कितना दिन लगेगा फ्रेंड्स, तेरह दिन लगेगा। तो इस तरह से जो है इस सवाल को सॉल्व करना है। चलिए नेक्स्ट सवाल को देखते हैं, उसमें जो और जो है कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ए एक काम को पंद्रह दिन में कर सकता है जबकि बी उसी काम को दस दिन में कर सकता है, ठीक है। दोनों ने साथ साथ कार्य करना प्रारंभ किया, यानी कि ए और बी दोनों जो है मिल करके कार्य करना प्रारंभ किया, लेकिन बी को कार्य समाप्त होने से पाँच दिन पहले छोड़कर जाना पड़ा, यानी कि पाँच दिन वो पहले छोड़ के जाना पड़ा बी को। तो ए ही लास्ट में पाँच दिन काम क्या होगा, यहाँ पे कंफर्म, यानी कि ये जो पता चल गया कि पाँच दिन लास्ट में तब कौन काम किया होगा, ए काम किया होगा, ठीक है, क्योंकि बी तो छोड़ के चला गया है पाँच दिन पहले ही, तो पाँच दिन लास्ट में कौन काम करेगा, ए करेगा। फिर कहता है पूरा कार्य कितने दिनों में समाप्त होता है। तो ठीक है, चलिए हम लोग देखते हैं कैसे सॉल्व करते हैं। इसको भी इजी तरीके से सॉल्व सॉल्व करेंगे, जैसा कि पहला क्वेश्चन हम लोग सॉल्व किए। ए जो है पंद्रह दिन में करता है, लिख लेंगे यहाँ पे ए पंद्रह दिन में करता है। फिर बी यहाँ पे दिया गया आपका जो है दस दिन में करता है, ए पंद्रह दिन में दिया है, बी दस दिन में दिया है, ठीक है। आप दोनों का क्या करेंगे फ्रेंड्स, एलसीएम लेंगे, हमेशा एलसीएम लेना है। तो पंद्रह दस का एलसीएम हो जाएगा आपका तीस, जितना भी एलसीएम आएगा वो क्या होगा आपका टोटल काम होगा। फिर यहाँ पे क्या करना, एक दिन का निकालना है। ए पंद्रह दिन में तीस काम करता है तो एक दिन में दो काम करेगा, ठीक है, पंद्रह दूना तीस। फिर आपका बी दस दिन में तीस काम करता है तो एक दिन में आपका तीन काम करेगा, दस तिया तीस, ठीक है। अब आगे क्या गया, कहा गया है कि दोनों ने साथ साथ काम करना प्रारंभ किया, ठीक है। चलिए इस जो है दोनों को काम कराते हैं, देखिए दोनों को काम कराते हैं। ए और बी बोला गया है साथ साथ जो है कार्य करना प्रारंभ किया, आप कर दिया प्रारंभ, लेकिन ये नहीं कहा गया कि वो कितना दिन साथ साथ काम किया है, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं। आगे बोला गया है कि लेकिन बी को कार्य समाप्त होने से पाँच दिन पहले छोड़कर जाना पड़ा, यानी कि तब लास्ट में कौन काम किया होगा फ्रेंड्स, ए काम किया होगा। कितना दिन, पाँच दिन, क्योंकि पाँच दिन पहले वो काम छोड़ दिया है। जब जब तक काम समाप्त होता तब तक के, यानी कि उसके पहले ही वो पाँच दिन पहले ही वो काम करके क्या, क्या छोड़ दिया, कौन, बी। तो लास्ट में कौन काम किया, ए काम किया। कितना दिन काम किया, पाँच दिन। अकेले वो कितना दिन काम किया, पाँच दिन, ठीक है। ए क्या करता है, एक दिन में दो काम करता है। ए क्या करता है, दो काम एक दिन में करता है पर डे। तो पाँच दिन में कितना काम कर देगा, दस काम कर देगा, इजी है। एक दिन में दो काम तो पाँच दिन में दस काम। फिर अब शेष काम कितना बच गया, यहाँ टोटल जो है था आपका तीस काम, और यहाँ कितना कर लिया, दस काम, बचा शेष कितना, शेष बचा आपका बीस काम, ठीक है। समझ में आया होगा।
लास्ट में यहाँ पे बोला गया था फ्रेंड्स कि कि लेकिन बी को कार्य समाप्त होने से पाँच दिन पहले छोड़कर जाना पड़ा, यानी तब लास्ट में जो पाँच दिन काम किया होगा, कौन काम किया होगा, ए किया होगा। तो ए क्या करता है कि पाँच दिन काम करता है, यहाँ पे क्या होगा कि ए जो है पर डे दो काम करता है, यानी कि एक दिन में दो काम करता है, तो पाँच दिन में दस काम करेगा। और टोटल काम हम लोगों का कितना था, तीस, तीस में से ए जो है दस काम कर ही दिया, बचा अब शेष काम कितना, बीस, जो कौन करेगा, ए और बी मिल करके करेगा, ठीक है। ए करता है दो काम पर डे और ये करता है तीन काम पर डे, तो दोनों मिलकर कितना काम कर देगा, पाँच काम कर देगा। कितना दिन में, एक दिन में, एक दिन में पाँच काम कर देगा। और काम कितना है, बीस, तो, तो बीस काम करने में कितना दिन लगेगा फ्रेंड्स, बीस बटा पाँच बराबर चार दिन लगेगा, ठीक है। समझ में आया होगा कि पाँच वर्क एक दिन में करता है तो बीस वर्क कितना दिन में करेगा, चार दिन में करेगा, भाग दे दिए तो इस तरह से यहाँ पे चार निकल गया। फिर क्या कहता है सवाल आगे, पूरा कार्य कितने दिनों में समाप्त होगा, पूरा तो पूरा नहीं तीसों कार्य, बीस कार्य करने में पाँच, यहाँ चार दिन लगा है, यहाँ टोटल जो है पाँच दिन लगा है, तो चार पाँच कितना हो गया टोटल डेज, टोटल डेज देखते हैं, इधर लगा है चार, इधर लगा है पाँच, बराबर नौ डेज, ठीक है, नाइन डे, ठीक है। तो नाइन डेज जो है आपका लगा टोटल काम करने में, ठीक है। उम्मीद है आपको जो है ये समझ में आई होगी। फिर से एक बार समझ लेते हैं। ए का दिया था यहाँ पे पंद्रह दिन कर सकता है, पंद्रह दिन में, बी उसी काम को जो है दस दिन में कर सकता है। दोनों ने साथ साथ काम करना आरंभ किया, ठीक है, ए बी जो है साथ साथ मिलकर काम आरंभ किया, लेकिन आगे क्या कहा गया कि लेकिन बी को कार्य समाप्त होने से पाँच दिन पहले छोड़कर जाना पड़ा, यानी पाँच दिन और काम चलता उसके पहले ही जो है बी क्या किया कि छोड़कर चला गया, ठीक है। तो शेष काम तब कौन करेगा, ए करेगा। ए क्या अकेले जो है पाँच दिन काम किया, वो क्या करता है, ए क्या करता है कि एक दिन में दो काम करता है, ठीक है, एक दिन में दो काम करता है। और कराना किस कितना दिन है अकेले काम, पाँच दिन, तो टोटल दस काम करेगा। और टोटल आपका काम यहाँ पे कितना निकला है, तीस, तीस से काम ना कराना है, तीस में से दस कर ही दिया तो शेष बचा आपका बीस काम। अब बीस काम कौन करेगा, जो साथ साथ स्टार्ट किया था काम करना, ए और बी, ए और बी जो है साथ साथ काम करना स्टार्ट किया, तो ए क्या करता है, एक दिन में दो काम करता है, वहीं बी जो है एक दिन में तीन काम करता है। जब दोनों मिल जाएगा, दोनों ए बी जब दोनों साथ मिल जाएगा तो पाँच काम करने लगेगा एक ही दिन में। तो यहाँ पे कराना है टोटल बीस काम आपको, तो एक दिन में जो है पाँच काम करता है, तो बीस काम करने में आपको चार दिन लग जाएगा, ठीक है। तो अब पूछा गया आगे क्या कि पूरा कार्य कितने दिनों में समाप्त होगा, तो पूरा काम तो यहाँ पे पाँच दिन लगा है दस काम करने में, अब बीस काम करने में हम चार दिन, तो टोटल दिन कितना लग गया आपको नौ दिन, तो नौ आपका राइट आंसर हो गया, ठीक है। तो उम्मीद आपको समझ में आई होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और देखते हैं, तब उसमें जो पूरा डाउट और क्लियर हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फ्रेंड्स कि ए किसी काम को दस दिनों में पूरा कर सकता है और बी उसी काम को बीस दिनों में पूरा कर सकता है। वे दोनों चार दिनों तक एक साथ मिलकर काम करते हैं। यहाँ पे दे दिया गया फ्रेंड्स कि एक साथ जो वह चार दिन काम करता है। इसके बाद ए काम छोड़कर चला जाता है, बी शेष काम को कितने दिनों में पूरा करेगा। ठीक उसी तरह प्रोसेस करेंगे फ्रेंड्स जिस तरह जो है पहला सवाल और दूसरा सवाल किए। देखिए यहाँ पे ए दिया है दस दिन, तो हम लोग ले लेंगे ए किया है दस दिन काम, यानी कि ए दस दिन में समाप्त कर देगा, बी कर देगा आपका बीस दिन में काम समाप्त। अब दोनों का क्या लेना है फ्रेंड्स, हमेशा जो है एलसीएम लेना है, जितना भी एलसीएम होगा वो टोटल काम होगा। तो यहाँ पे बीस हो जाएगा एलसीएम, दस और बीस का टोटल कम हो गया बीस। अब क्या करना है, हमेशा एक दिन का निकालना फ्रेंड्स, तो ए वन डे। देखिए यहाँ पे ए दस दिन में बीस काम करता है तो एक दिन में ए दो काम करेगा। बी बीस दिन में बीस काम करता है तो एक दिन में एक काम करेगा, ठीक है। इस तरह निकल गया। यहाँ तक प्रोसेस हमेशा करना है फ्रेंड्स, आगे जो बोला गया उसके अनुसार काम करेंगे। फिर आगे बोला गया आपको वे दोनों चार दिनों तक एक साथ काम मिलकर करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या कहा गया कि दोनों मिलकर के कितना दिन काम करता है, चार दिन एक साथ। दोनों मिल गया ए और बी, यहाँ पे दो ही आदमी है ए और बी, ए और बी दोनों मिल गया और क्या है कितना दिन, चार दिन ही काम किया है, ठीक है। टोटल काम है आपका बीस। देखिए देखिए यहाँ पे ए जो करता है एक दिन में दो काम करता है, एक दिन में दो काम करता है। बी जो है आपका एक दिन में एक काम करता है। जब दोनों मिल जाएगा तो टोटल कितना काम करने लगेगा फ्रेंड्स, टोटल तीन काम करने लगेगा। कितना दिन में, एक ही दिन में। जब दोनों ए और बी दोनों मिल जाएगा तो एक दिन में तीन काम करने लगेगा। और जब आपको एक दिन में तीन काम करेगा तो चार दिन में कितना काम कर देगा, वो बारह काम कर देगा। समझ में आया फ्रेंड्स, एक दिन में तीन काम करेगा तो चार दिन में कितना, बारह काम करेगा, ठीक है, कर दिया। उसके बाद कहता है इसके बाद एक काम छोड़कर चला जाता है, इतना दिन यानी कि चार दिन तक काम किया और उसके बाद छोड़ के चला गया। बीस शेष काम को कितने दिनों में करेगा, शेष काम यहाँ पे टोटल काम था आपका बीस, बीस में से कितना कर दिया फ्रेंड्स, बारह। अब शेष काम तब कितना बच गया आपका, आठ बच गया, ठीक है, यानी आठ काम बच गया, ठीक है। डब्ल्यू मीन्स होता है वर्क, ठीक है। तो शेष जो है आठ काम बच गया, शेष कौन करेगा आपका, बी करेगा, ठीक है। बी लिख दिए यहाँ पे। बी क्या करता है फ्रेंड्स आपका यहाँ पे एक दिन में, एक दिन में एक ही काम करता है, ठीक है, यानी कि एक दिन में एक काम करता है। तो आपको क्या कराना है कि आठ वर्क कराना है, ठीक है।
एक वर्क करने में एक दिन लगता है तो आठ वर्क कराने में कितना दिन लगेगा? आठ आठ दिन लगेगा, सीधी बात है। नहीं तो आप यहाँ पे जो क्या कर सकते हैं, आठ बटे एक कर सकते हैं, तो इस तरह से आठ दिन लगेगा, ठीक है। पूछा गया बी से, यानी कि बी शेष काम को कितने दिनों में करेगा, तो शेष काम को बी कितना दिन लगा, आठ दिन लगा बी को शेष काम खत्म करने में। तो उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर देना फ्रेंड्स। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, इसी तरह का आपको जो है वीडियो मिलता रहेगा। अगर आपके पास कोई सुझाव हो तो जो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, गुड बाय, आपका दिन शुभ हो।